एक है business of selling an item, a product or a service, एक है business of selling a brand, तो जो brand बेच रहा है, उसके लिए कोई competition नहीं है, चोकलेट मैंने बोला, सुनते ही mind में सबसे बेला brand कौन सा है, category, उन्होंने एक category की एक particular space को occupy कर लिया है, इसको बोलते है mind space, branding की language, बिसनस को बढ़ा करना है, तो अपनी category को narrow कर दो, और यह देखो उस category में, उस particular keyword में, उस word में क्या कोई brand आता है mind में या नहीं आता है, अगर नहीं आता है तो आपके लिए जगह है, अगर already आता है, तो अब आप अपना time खराब करते हैं, कि brand एक दो दिन में नहीं बता है, बट में भी 5 साल, 10 साल, 20 साल बाद एक ऐसा brand होगा कि जैसे ही वो नाम लिया जाएगा, immediately आपका नाम माइड में आएगा, तो अब आपका कोई competition से लिए,